Hello guys, welcome back to Jharkhand Warrior. मैं विवेक सोनी Jharkhand Warrior के इस प्लेटफॉर्म पे आपका स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। जैसा कि हम सब जानते हैं कि लोकसभा इलेक्शन का बिगुल बज चुका है। हमें आज ये डिस्कस करना है कि लोकसभा इलेक्शन झारखंड में भी होगा, है ना? तो झारखंड में ये इस इलेक्शन से क्या-क्या इफेक्ट आ सकते हैं, झारखंड का क्षेत्रीय मुद्दा क्या है, झारखंड की क्षेत्रीय पार्टियां अभी क्या कर रही है और इस इलेक्शन के बाद झारखंड में किस तरह के बदलाव देखे जा सकते हैं। देखिए, एक चीज़ तो तय है, आपको वोट तो देना ही होगा, ठीक है? वोट आपका राइट है, आप वोट जरूर, क्योंकि आपका एक वोट पूरा सरकार भी बदल सकता है, ठीक है? इसके बारे में हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। चलिए देखिए, आपको पता होना चाहिए कि भारतीय जनता पार्टी से अगर झारखंड में कोई प्रमुख नेता को नेता के रूप में देखा है, वो है हमारे अर्जुन मुंडा। और रही बात झारखंड मुक्ति मोर्चा, जो कि अभी इंडिया अलायंस के रूप में जाना जाता है, है ना, इसे कांग्रेस लीड कर रहा है। तो झारखंड मुक्ति मोर्चा के एक प्रमुख नेता के रूप में शिबू सोरेन को जाना जाता है। चलिए देखते हैं इस इलेक्शन में क्या-क्या हो सकता है। देखिए, लोकसभा चुनाव 2024 की तारीखों का ऐलान तो हो चुका है और हम सब जानते हैं कि ये चुनाव सात चरण, लेकिन झारखंड में ये चुनाव चार चरण में। वो चार चरण कौन-कौन से हैं, किस-किस तारीख को इलेक्शन झारखंड में होगा, वो हम सब आगे डिस्कस करेंगे। लेकिन एक चीज तो हमें ये याद रखना होगा, झारखंड में लोकसभा सीटों की कुल संख्या चौदह है। और अगर बात करें हम लोग पिछली इलेक्शन जो कि दो हज़ार उन्नीस में जो हमारा लोकसभा चुनाव हुआ था, इसमें चौदह सीटों में से ग्यारह सीट सिर्फ और सिर्फ बीजेपी लेके चली, ठीक है। वहीं एक सीट कांग्रेस को, एक सीट झारखंड मुक्ति मोर्चा को और एक सीट आजसू को मिला था। लेकिन ये एक सीट जो कांग्रेस को मिला था ना, ये सीट मिला था कांग्रेस से गीता कोड्डा को, और गीता कोड्डा जो है वो बाद में वापस भाजपा में चली आई। जीती है ये कांग्रेस से, लेकिन जीतने के बाद ये भाजपा ज्वाइन कर ली। तो हम लोग कह सकते हैं कि भाजपा ने दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में टोटल चौदह में से बारह सीट हासिल की है और चौदह में बारह सीट हासिल करना एक मैसिव जीत है, इससे बड़ा जीत कुछ हो ही नहीं सकता है, ठीक है। अब देखिए, लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस के लिए भाजपा ने तेरह सीटों पर अपने उम्मीदवार का ऐलान कर दिया है। अगर चौदह सीट में टोटल इलेक्शन हो रहा है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने तेरह सीटों पर अपने उम्मीदवार का ऐलान कर दिया है। एक सीट जो बचा हुआ है वो अभी तक ऐलान नहीं हुआ है, लेकिन मुझे लगता है कि जैसे इलेक्शन और करीब आएगा ये भी ऐलान हो जाएगा। आज तारीख है 22 अप्रैल, तो 22 अप्रैल तक ऐलान तो नहीं हुआ है, शायद इसके बाद हो सकता है। वहीं अगर कांग्रेस की बात करें तो कांग्रेस चार सीटों पर है ना, और झारखंड मुक्ति मोर्चा भी कुछ सीटों पर अपने प्रत्याशी का ऐलान कर चुके हैं। झामुमो के कोटे में केवल एक सीट का ऐलान करना बाकी है, समझ रहे हैं। झारखंड मुक्ति मोर्चा काफी तेज है अभी इसमें। देखिए झारखंड में चुनाव के चार चरण कौन-कौन से हैं और कहां-कहां हो सकते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। देखिए ये जो चार चरण मैंने लिखा है ना, इससे आप लोग झारखंड में जो चौदह सीटें हैं, झारखंड की जो चौदह सीटें हैं वो कहाँ-कहाँ हैं, ये भी आप इससे याद कर सकते हैं। अगर आप बात करें तेरह मई का, तो तेरह मई में देखिए कहाँ-कहाँ इलेक्शन हो सकता है। तेरह मई को सिंहभूम, खूंटी, लोहरदगा, पलामू में वोटिंग होगा। रहा बात फेज फाइव का, तो फेज फाइव में तीन सीटों पर इलेक्शन होगा। कौन कौन सा? चतरा, कोडरमा और हजारीबाग। बात करें फेज सिक्स का, फेज सिक्स में फिर से चार सीटों पर इलेक्शन होगा। कौन कौन सा? गिरिडीह, बाद, रांची और जमशेदपुर। फेज सिक्स होगा आपका पच्चीस मई को। फेज फाइव जो मैंने आपको शायद बताना भूल गया, फेज फाइव होगा आपका बीस मई को। बात करें फेज सेवन का, आपको तो पता है टोटल इलेक्शन सात फेज में हो रहा है और झारखंड में मात्र चार फेज में इलेक्शन होगा, है ना। तो झारखंड का चौथा फेज यानी कि कुल मिला के सातवां फेज में तीन सीटों पर झारखंड में इलेक्शन होगा। कौन कौन सी सीटें हैं? राजमहल, दुमका और गोड्डा। और ये वोटिंग होगा एक जून को। अब सातों फेज के इलेक्शन के बाद ये देखिए एक जून को होगा लास्ट इलेक्शन, लास्ट वोटिंग। और इस कुल मिला के सारे का नतीजा यानी कि रिजल्ट डेट हो जाएगा आपका चार जून। तो आप देख रहे हैं इतना बड़ा इलेक्शन जो कि आपका 19 अप्रैल से शुरू हुआ है और आपका एक जून तक चलेगा। फेज वन से फेज सेवन की बात करें तो यहाँ से शुरू होकर के एक जून तक चल रहा है और नतीजा आपका चार जून को आ जाएगा। ठीक है, आइए आगे बात करते हैं। देखिए इसमें हम लोग ये देख सकते हैं कि कौन-कौन सी सीटें कहाँ-कहाँ। अगर कोई स्टूडेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और उन्हें मेंस में आंसर राइटिंग करनी हो तो वो इस मैप से काफ़ी आसानी से ये बता सकते हैं कि हाँ ये नंबर वन जो लिखा हुआ है ये कौन सा सीट है, नंबर टू ये कौन सा सीट है, है ना। अगर आप ऐसे करके झारखंड के नक्शा को पढ़ें तो आपको काफ़ी आसानी होगा जगह पहचान। ठीक है, तो आप एक बार कोशिश कीजिएगा कि कौन सा सीट कहाँ है। मैं यहाँ पर ब्लैंक मैप आपके लिए छोड़ के जा रहा हूँ ताकि आप इसे खुद से फील करें। ठीक है, देखिए, लोकसभा चुनाव 2024 तो होने ही वाला है, कुल सीटों की संख्या मैंने बता ही दिया चौदह। अब इस चौदह सीटों में से कितने सीटें सामान्य हैं, कितने रिजर्व हैं, वो भी आइए देखते हैं। देखिए, चौदह सीटों में से छह सीट तो आपका रिजर्व है। कहाँ कहाँ रिजर्व है? छह में से पांच सीट आपका अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित है, जबकि एक सीट आपका अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित है, और बच गया आपका आठ सीट। ये आठ सीट सामान्य है। ठीक है, आइए देखते हैं आगे। देखिए, लोकसभा चुनाव जो कि 2024 में होने वाला है, इसमें झारखंड के उम्मीदवारों का सर्वे किया गया और सर्वे में हमें ये देखने को मिल सकता है कि कौन से चेहरे हो सकते हैं झारखंड के 14 सीटों पर आमने सामने। इन 14 सीटों पर कौन-कौन से लोग हैं, कौन-कौन से उम्मीदवार हैं जो अपने पार्टी से बिलोंग करते हैं और वो आमने सामने हो सकते हैं, उसके बारे में एक डिटेल चार्ट आपके सामने पेश किया जा रहा है। आप वो चार्ट देखें और बताइए कि आप इनमें से कितने सीटों में से किस-किस को जानते थे। जैसे कि आप पहला सीट मान लीजिए राजमहल। राजमहल से भाजपा के ताला मारांडी, कांग्रेस अब कांग्रेस ने अब तक अपना उम्मीदवार नहीं निकाला। क्यों? क्योंकि कांग्रेस और झारखंड मुक्ति मोर्चा ये दोनों का अलायंस है। अगर दोनों एक ही जगह पे निकाल देते हैं, जैसे कांग्रेस आपका राजमहल से भी निकाल दें और झामुमो भी राजमहल से निकाल दें, तो इनका वोट तो बढ़ जाएगा। इसलिए कांग्रेस और झामुमो ने मिलकर एक गठबंधन बनाया है। उस गठबंधन का नाम है इंडिया, I N D I A. शायद आपको इसका फुल फॉर्म भी मालूम होगा। ठीक है, तो आइए देखते हैं। देखिए, राजमहल से ताला मरांडी और विजय हंसदा लड़ेंगे। से भाजपा के सीता सोरेन और झारखंड मुक्ति मोर्चा के नलिन सोरेन लड़ेंगे। गोड्डा से भाजपा के निशिकांत दुबे और कांग्रेस के दीपिका पांडे। चतरा से कालीचरण सिंह जो कि भाजपा से बिलोंग करते हैं और कांग्रेस के के एन त्रिपाठी। कोडरमा एक ऐसा सीट है जहां सिर्फ भाजपा ने अब तक अपना उम्मीदवार बताया है। वो कौन है? वो है आपकी अन्नपूर्णा देवी। जबकि कांग्रेस और झारखंड मुक्ति मोर्चा ने अब तक अपना उम्मीदवार डिक्लेयर नहीं किया है। बात करें गिरिडीह का, तो गिरिडीह से भाजपा के अब तक कोई उम्मीदवार नहीं बताया गया, जबकि झारखंड मुक्ति मोर्चा से मथुरा प्रसाद महतो को उम्मीदवार घोषित किया गया है। बात करते हैं धनबाद का, तो धनबाद से भाजपा के टुडू महतो और कांग्रेस के अनुपमा सिंह लड़े। आइए देखते हैं सात सीट और, ये सात सीट तो मैंने आपको बता दिया, बच गया सात सीट और। सात सीट का बात करें तो देखिए रांची, रांची तो एक जाना माना सीट है, है ना, रांची को तो सब कोई जानते होंगे। तो रांची से भाजपा ने अपना संजय सेठ को तो उम्मीदवार बता दिया, लेकिन कांग्रेस और झारखंड मुक्ति मोर्चा ने अब तक किसी भी स्थान को अपना उम्मीदवार घोषित नहीं किया है। जमशेदपुर की बात करें तो जमशेदपुर से भारतीय जनता पार्टी के विद्युत वरण महतो लड़ेंगे और इनके खिलाफ कांग्रेस और झामुमो से अब तक तो कोई नहीं आया।
बात करें सिंहभूम की, तो सिंहभूम से भारतीय जनता पार्टी के गीता कोड्डा और झारखंड मुक्ति मोर्चा के जोबा मांझी। बात करें खुट्टी की, खुट्टी से भारतीय जनता पार्टी के अर्जुन मुंडा और अर्जुन मुंडा से लड़ेंगे कांग्रेस के कालीचरण। ठीक है, लोहरदगा से भारतीय जनता पार्टी के समीर उरांव और कांग्रेस के सुखदेव महतो आमने सामने हो। बात करें पलामू की, तो पलामू से भारतीय जनता पार्टी के विष्णु दयाल शर्मा और इनके खिलाफ कौन लड़ेंगे ये अब तक नहीं बताया गया है। हजारीबाग की बात करें तो हजारीबाग से भारतीय जनता पार्टी के मनीष जायसवाल लड़े। आपको मालूम होना चाहिए मनीष जायसवाल भारतीय जनता पार्टी से पहली बार लड़ रहे हैं और कांग्रेस से जयप्रकाश पटेल। ये जो जितने भी मैं इनका नाम ले रहा हूँ, जितने भी उम्मीदवार हैं, ये काफ़ी चर्चित उम्मीदवार हैं और मुझे उम्मीद है कि आप इनमें से जितने भी मैं उम्मीदवार बताया हूँ आप मैक्सिमम को पहले से जानते हैं। ठीक है, देखिए इंडिया टुडे ग्रुप है एक, इन्होंने सी वोटर से एक सर्वे करवाया और सर्वे में क्या था, उन्होंने सर्वे में 2024 में कितने सीटें आ सकती है, कितना वोट मिल सकता है, इसके बारे में डिस्कस। 2019 में भारतीय जनता पार्टी लीड एनडीए को 55% वोट मिला था। आप एक चीज ध्यान दीजिएगा कि इन्होंने 14 में से 11 सीटों पर सीट 11 सीट जीत हासिल की और एक सीट तो और इनको बाद में कांग्रेस से, कांग्रेस के जो थी उम्मीदवार वो जीतने के बाद वापस भाजपा में आए। आप यहाँ पे ध्यान दीजिए, 14 में से 11 सीट जीत रहे हैं, लेकिन इनका टोटल वोट शेयर मात्र 55% है। ये तो काफी कम है ना, अगर देखा जाए 14 में से 11 सीट है ना। यहाँ सीटों की संख्या में अगर बात करें तो देखिए ये आपका लगभग 78% है। ठीक है, 78% लगभग सीट इन्होंने, 78% सीट में इन्होंने जीत हासिल की, लेकिन टोटल वोट शेयर मात्र 55% था। अब इससे आप ये मत कहिएगा कि सर 55% तो इन लोग वोट ही लाएं तो 78% सीट कैसे जीत गए। ये देखिए, ये आपको समझना होगा, ठीक है, वो मैं आगे कभी आपको बहुत आराम से समझ। और अभी ये प्रोडक्ट प्रोजेक्शन किया गया है भारतीय जनता पार्टी को एक परसेंट और वोट मिल, यानी कि झारखंड में भारतीय जनता पार्टी लीड एनडीए को जितना भी वोट पिछले बार इलेक्शन में मिला था उससे एक प्रतिशत ज्यादा वोट। बात करें इंडिया अलायंस की, इंडिया अलायंस जो कि कांग्रेस लीड करता है, 2019 में इन्हें 35% वोट मिला। आप देख रहे हैं इन्होंने एक सीट पर जीत हासिल की थी, ठीक है, लेकिन इनको 35% वोट मिला था।
और अब ये कयास लगाए जा रहे हैं कि इनका वोट शेयर पाँच प्रतिशत तक घट सकता है। बात करें अदर्स की, अदर्स मतलब आप समझ लीजिए कोई क्षेत्रीय पार्टी है या कोई निर्दलीय लड़ना चाहते हैं, वो 2019 के इलेक्शन में टोटल 10 प्रतिशत वोट ही ला पाए थे। लेकिन अब इन लोगों का वोट शेयर भी बढ़ सकता है, ये 10 प्रतिशत से बढ़ के 14 प्रतिशत तक हो सकता है। ये कयास लगाया जा रहा है। और ये कयास कौन लगा रहा है? इंडिया टुडे ग्रुप का सी वोटर्स। ठीक है, सी वोटर्स सर्वे करने का एक ऐप है जो करवाया था इंडिया टुडे ग्रुप्स ने। इंडिया टुडे ग्रुप्स के बारे में मैं बता दूं कि ये एक काफ़ी लीडिंग ग्रुप है जिनका प्रेडिक्शन काफ़ी हद तक सही भी होता है। देखिए, अभी हमने वोट शेयर का बात किया, अब बात करते हैं हम लोग सीट शेयर का। ये सीट शेयर कैसे कैसे था? 2019 के इलेक्शन में टोटल 12 सीट लाए थे एनडीए। ठीक है, 14 में से 12 सीट लाए थे। ये 12 कैसे है? 12 है 11 प्लस 1। 11 तो बीजेपी लाया था और एक सीट और कौन लेके आया? वही कांग्रेस पार्टी। कांग्रेस पार्टी के उम्मीदवार जो एक सीट लाए थे और बाद में ये बीजेपी में आ गए। ठीक है, तो अभी ये कयास लगाया जा रहा है कि जो 12 सीट पिछले बार लाया था सेम 12 सीट अभी लाएगा, यानी कि इसमें कोई बदलाव नहीं होगा सीट शेयर में। और इंडिया अलायंस जो पिछले बार भी दो सीट लाया था, इस बार भी दो ही सीट लाएगा। बात करूं मैं अदर्स का, यानी कि जो निर्दलीय खड़ा हुए हैं या कोई क्षेत्रीय पार्टी है, वो पहले भी जीरो थे, अब भी जीरो रहेंगे। ऐसा कयास लगाया जा रहा है इंडिया टुडे ग्रुप के द्वारा, जिन्होंने सर्वे करवाया है सी वोटर्स से। ठीक है, आइए देखते हैं। देखिए, आपको ये चीज पता होना चाहिए कि वोट तो हमारा करवा रहा है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, है ना, यानी कि भारत के चुनाव आयोग। तो भारत के चुनाव आयोग के मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन है? आपको इनका नाम भी पता होना चाहिए। आप चाहें तो इनके फेस से शायद आप पहचान रहे हो। ये हैं श्री राजीव कुमार, ये हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर, यानी कि मुख्य निर्वाचन आयुक्त। दो और आपके इलेक्शन कमीशन होते हैं, एक मेन और दो इनकी सहायता के लिए। दो और कौन-कौन से हैं? पहला है ज्ञानेश कुमार जो निर्वाचन आयुक्त हैं, दूसरा है डॉक्टर सुखवीर सिंह संधू, ये भी निर्वाचन आयुक्त। ये दोनों असिस्टेंट हैं, यानी कि ये दोनों मदद करते हैं श्री राजीव कुमार को। श्री राजीव कुमार मुख्य निर्वाचक आयुक्त हैं, ठीक है, यानी कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं। देखिए, आपको मैं बता ही दिया हूं कि कुल चौदह सीटें से झारखंड में लड़ाई होता है, है ना, और इन चौदह सीटों में झारखंड के आदिवासी समुदाय की प्राप्त उपस्थिति। आपको तो ये पता है झारखंड आदिवासियों का ही आदिवासियों का ही जगह है, है ना, यहाँ मैक्सिमम आदिवासी निवास करते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप एस टी, एस सी उम्मीदवारों के लिए छह सीट आरक्षित किया गया। ये भी मैं आपको बता चुका हूं। तो अब मैं आपको ये बताता हूं कि ये छह सीट कौन-कौन से हैं। देखिए, हजारीबाग, खूंटी, दुमका, सिंहभूम, रांची और जमशेदपुर। ये जो छह सीट है, ये छह सीट आरक्षित सीट इन सीटों में से सिर्फ और सिर्फ एसटी और एससी लड़ाई कर सकते हैं। उनमें भी पांच आपका है एससी एसटी के लिए और एक है एससी के लिए, ठीक है। इसके अलावा झारखंड की सबसे बड़ी ग्रामीण आबादी में से, ठीक है, आपको तो ये पता ही है झारखंड ग्रामीण, यहाँ पे झारखंड में बहुत ज़्यादा ग्रामीण है। लगभग झारखंड में छिहत्तर प्रतिशत लोग ग्रामीण जगह पे निवास करते हैं और शहरी आबादी केवल चौबीस प्रतिशत ही है। और शहरी आबादी जो झारखंड के हैं वो राष्ट्रीय औसत से भी कम है, ठीक है। झारखंड में चौदह निर्वाचित सीट हैं और चौदह में से आठ जनरल है, छह आरक्षित है। छह आरक्षित कौन कौन से वो भी मैं आपको बता दिया हूँ। देखिए, झारखंड के प्रमुख दावेदार कौन हो सकते हैं ये भी आपको जानना होगा। देखिए, उन्नीस अप्रैल को वोट हुआ था। यहाँ पे आपको सात फेज में जो वोटिंग है वो आपको बताया गया है और ये पूरा जो सीट है ना वो पूरा भारत का सीट बताया गया कि उन्नीस अप्रैल जो बीत गया इस समय कितने सीटों पर इलेक्शन हुआ था और कितने स्टेट में हुआ था। मैं आपको बता दूं, पहला फेज जो कि आपका उन्नीस अप्रैल को हुआ था, इसमें टोटल एक सौ दो सीटों पे इलेक्शन हुआ था, वोटिंग हुआ था, इक्कीस राज्य शामिल थे। बात करूं मैं छब्बीस अप्रैल जो कि आपका सेकेंड फेज है, इसमें आपको उनासी सीट पे वोटिंग देखने को मिलेगा और तेरह स्टेट में ये वोटिंग। सात मई की बात करें जो कि आपका थर्ड फेज है, इसमें चौरानवे सीट पे वोटिंग होगा जो कि बारह स्टेट में होगा। आगे तेरह मई जो कि झारखंड का फर्स्ट फेज होगा, झारखंड का ये सेकंड फेज, ये झारखंड का थर्ड, ये झारखंड का फोर्थ, है ना। तो तेरह मई जो कि फोर्थ फेज है, झारखंड का पहला फेज है और पूरा इंडिया का फोर्थ फेज है, ठीक है। यहाँ पे छियानवे सीटों पर इलेक्शन होगा, वोटिंग होगा, इसमें टोटल दस राज्य शामिल होंगे। बात करें फिफ्थ फेज जो कि आपका बीस मई को होगा, इसमें टोटल उनचास सीटों पे वोटिंग होगा और आठ राज्यों में ये पांचवा फेज के बाद आता है छठा फेज। छठा फेज जो कि झारखंड का थर्ड फेज होगा, ये पच्चीस मई को होगा और ये टोटल संतावन सीटों पे वोटिंग होगा जो कि आपका सात राज्यों में होगा। बात करें सेवंथ फेज जो कि आपका लास्ट फेज होगा, ये आपका एक जून को होगा, कि टोटल संतावन सीट और आठ राज्यों में होगा। देखिए झारखंड में क्या है, झारखंड में प्राकृतिक संसाधनों से परिपूर्ण है, ठीक है। आपको पता है कि दो हज़ार ईस्वी में झारखंड बिहार से अलग हुआ था। क्यों? क्योंकि झारखंड तो काफी धनी राज्य है, लेकिन झारखंड के जितने भी खनिज संसाधन है उसका दोहन किया जा रहा था, है ना। तो झारखंड सबसे धनी राज्य के रूप में देखे जाने के बावजूद राजनीति दल ने झारखंड को जकड़ लिया है। झारखंड में काफ़ी राजनीतिक उथल पुथल होता है, जैसा कि आपको पता है कि लगातार तीन बार यहाँ पे राष्ट्रपति शासन भी लग चुका है। सिर्फ एक ही ऐसा मुख्यमंत्री हैं जो पाँच साल तक रहे हैं, बाकी मैक्सिमम मुख्यमंत्री पाँच साल से पहले ही किसी न किसी प्रकार से वो अपने पद से हट जाते हैं। ठीक है, 2019 के लोकसभा चुनाव में भाजपा ने 14 सीटों में से 11 सीट पे जीत हासिल की थी, मैं आपको बता दिया हूँ। उनकी सहयोगी आजसू पार्टी ने एक सीट जीती थी, जबकि कांग्रेस और झारखंड मुक्ति मोर्चा ने एक एक सीट पे जीत हासिल की थी। देखिए, आजसू एक एक ऐसा पार्टी है ना जो भारतीय जनता पार्टी के साथ अलायंस में है। ठीक है, आइए देखते हैं आगे। देखिए, आपको पता होना चाहिए ये चौदह सीटों पर अगर जो मैं आपको सबका नाम बताया कौन कौन सा ये तो मैं आपको बता ही दिया हूँ। ठीक है, तो दावेदारी का समर्थन कितने परसेंट लोग कर रहे हैं ये डेटा भी आपको कहीं ना कहीं से लिया ही गया है। ये डेटा मैं खुद से नहीं बता रहा हूँ, ये किन्हीं का ही डेटा है, मैं दूसरे का डेटा ये यूज करके आपको बता रहा हूँ कि अगर, क्योंकि सर्वे तो मैं नहीं करवा रहा ना, सर्वे कोई ना कोई एजेंसी ही करवा रहे हैं, तो ये डेटा किसी एजेंसी का है। यहाँ पे ये बताया गया है कि राजमहल से विजय हंसदा जो कि महागठबंधन है, इनके जीतने के चांसेस सिक्सटी फाइव प्रतिशत। दुमका से कौन जीतेंगे ये अभी तक क्लियर नहीं है, लेकिन सुनील सोरेन जो कि शिबू सोरेन को भी हरा सकते हैं, ऐसी कयास लगाई। देखिए, गोड्डा से निशिकांत दुबे जीत सकते हैं, चतरा से जोगेंद्र प्रसाद सिंह छप्पन प्रतिशत लोगों ने दावेदारी का समर्थन दिया। कोडरमा से अन्नपूर्णा देवी जी निकल सकते हैं, गिरिडीह से रविंद्र पांडे, तो यही ज़्यादा लग रहे हैं, अट्ठाईस प्रतिशत है और इनका चौबीस प्रतिशत है, है ना। तो ये डेटा आप लोग चाहें तो देख सकते हैं। जो सबसे फेमस सीट है वो है आपका हजारीबाग। हजारीबाग से अंबा प्रसाद जो कि सिक्सटी प्रतिशत ला सकती है, मतलब सिक्सटी प्रतिशत वोट ला सकती है, तो इनका जीतने का चांसेस ज़्यादा है। किससे? मनीष जायसवाल। तो ये सीट जो लगभग आपके सामने रखा गया है, आप चाहें तो एक सरसराती निगाहों से इसे देख सकते हैं। ठीक है, देखिए जमशेदपुर से डॉक्टर अजय कुमार को छिहत्तर प्रतिशत लोगों ने समर्थन दिया, तो इनकी दावेदारी पर इतना समर्थन है तो पूरी उम्मीद की जा सकती है कि डॉक्टर अजय कुमार जीत सकते हैं। ठीक है, इस साल लोकसभा चुनाव से ठीक पहले झारखंड को राजनीतिक उथल-पुथल का सामना करना पड़ा। ये आपको ही पता है कि हेमंत सोरेन जी को जेल जाना पड़ गया। क्यों? क्योंकि उन पे मनी लॉन्ड्रिंग का आरोप लगा था। मैं आपको बता दूँ कि मनी लॉन्ड्रिंग होता क्या है। देखिए, आप ये कह सकते हैं ना कि सर सिर्फ आरोप लगा है तो वो जेल कैसे चले गए। मैं आपको बता दूँ, 2018 से पहले इसमें था कि अगर आप पर आरोप लग गया तो आप इनोसेंट है कब तक? जब तक कोर्ट आपको दोषी साबित ना करे। ठीक है, ये 2018 से पहले होता था। लेकिन 2018 के बाद मनी लॉन्ड्रिंग में एक अमेंडमेंट लाया गया और ये कर दिया कि अगर आप पर मनी लॉन्ड्रिंग का केस लगता है सिर्फ, अगर आप पर सिर्फ केस लग गया तो फिर आप दोषी हो गए। कब तक? जब तक आप खुद को इनोसेंट साबित ना करें। ठीक है, तो ये मनी लॉन्ड्रिंग का केस एक बहुत बड़ा केस होता है जिसमें अच्छे अच्छे नेता मंत्री लोग अभी काफी परेशान हैं, है ना। देखिए, इसके बाद जब ये हेमंत सोरेन जी जेल चले गए तो इनके सहयोगी जो चंपई सोरेन थे, इन्हें झारखंड के नए मुख्यमंत्री के रूप में कार्यभार संभालना पड़ा, ये आपको बेहतर पता होगा। हाँ, हाल ही में झारखंड मुक्ति मोर्चा अध्यक्ष शिबू सोरेन की बहू, देख लीजिए, शिबू सोरेन जो आपके झारखंड मुक्ति मोर्चा के हैं, ठीक है, और इनकी बहू झारखंड मुक्ति मोर्चा के विधायक सीता सोरेन ने अपने पति के निधन के बाद पार्टी के भीतर जो भगदड़ मच गया था उसके बाद इन्होंने भाजपा ज्वाइन कर ली। आप देख रहे हैं शिबू सोरेन झारखंड मुक्ति मोर्चा के हैं, शिबू सोरेन के जो सुपुत्र हैं हेमंत सोरेन, ये भी झारखंड मुक्ति मोर्चा के हैं, लेकिन शिबू सोरेन जो हैं इनकी बहू सीता सोरेन, इन्होंने भाजपा यानी कि भारतीय जनता पार्टी को ज्वाइन कर लिया। कब किया? अपने पति के निधन के बाद। ठीक है, आगामी उच्च दाव वाले राजनीतिक नाटक में राज्य के राजनीतिक परिदृश्य में भी उत्साह का संचार किया गया है। देखिए, झारखंड में राजनीति का काफी उथल पुथल हो गया है। कौन किस पार्टी में कब जाएगा, कौन किस पार्टी से कब आएगा, कोई नहीं जानता। ठीक है, झारखंड की राजनीति का स्थिति काफी दयनीय है, ये आपको मुझसे बेहतर पता है। ठीक है, देखिए, झारखंड के एक क्षेत्रीय दल है, नाम क्या है? JLKM। इनको तो आप जानते ही होंगे, ये कौन है? ये है जयराम महतो जी। देखिए, इन्होंने किया क्या है, इनका एक क्षेत्रीय दल है और ये इनका क्षेत्रीय दल का लोगो, लोगो आप लोग देख लीजिए, लोगो में लिखा हुआ है झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति और इनका शॉर्ट फॉर्म में जे के जे एल के एम रखा गया है। ठीक है, इन्होंने भी अब लोकसभा का चुनाव है तो ये अपने क्षेत्रीय पार्टी से कुछ प्रत्याशी को उतारे हैं, जैसे कि बाद, दुमका, रांची, हजारीबाग, लोहरदगा, यहाँ से कुछ प्रत्याशी को निकाले उतारे हैं। जैसे कि गिरिडीह से ये खुद लड़ रहे हैं, इनका कहना है गिरी मतलब पहाड़, और ये पहाड़ के हैं तो ये पहाड़ से लड़े, है ना, तो गिरिडीह से ये खुद लड़ रहे हैं। धनबाद से इन्होंने उतारा है एक, एक लाख अंसारी को, से इन्होंने बेबी लता टुडू को उतारा है। रांची से देवेंद्रनाथ महतो जी को उतारा है। आप शायद देवेंद्रनाथ महतो को पहचानते होंगे कि झारखंड के जितने भी स्टूडेंट यूनियन के इलेक्शन या स्टूडेंट का कोई भी आंदोलन होता है या कुछ भी संघर्ष होता है, उसमें आप देवेंद्रनाथ महतो जी को देख सकते हैं।
इन्होंने हजारीबाग और कोडरमा से भी इनको उतारने के बारे में सोच रहे हैं। मैं बता दूं कि संजय कुमार मेहता और मनोज यादव, इनका इनका नॉमिनेशन अब तक तो नहीं हुआ है, लेकिन कयास लगाए जा रहे हैं कि हजारीबाग से जे बी के एस एस से हजारीबाग से संजय कुमार मेहता जी लड़ सकते हैं और कोडरमा से मनोज यादव को लड़वाया जा सकता है। ठीक है, देखिए, welcome to festival of democracy. अगर आ, अगर आपको पता होना चाहिए कि आपका एक वोट पूरे सरकार को हिला सकती है, इसलिए आपको वोट जरूर देना है। झारखंड के प्रमुख मुद्दे क्या हैं, ये सबसे इम्पोर्टेंट फैक्ट है, क्योंकि मैं, आप और जितने भी नौजवान हैं उनका मुद्दा यहाँ तो होना ही चाहिए, क्योंकि आपके मुद्दा के बिना ये इलेक्शन होना एक अधूरा सा लगेगा। तो झारखंड का सबसे बड़ा मुद्दा है बेरोजगारी, गरीबी और अपर्याप्त बुनियादी ढांचों का विकास। जैसे कि अगर कोई इंडस्ट्री बन रहा है तो पिछले 20 साल से अब तक बन ही रहा है, काम ही कंप्लीट नहीं हुआ है। कोई एक फैक्ट्री लगाया जाना था, बस वो कागज पे ही लगा हुआ है, रियल में वो है ही नहीं। तो ये सब झारखंड के प्रमुख मुद्दे। मुझे तो लगता है बेरोजगारी और गरीबी ये सबसे बड़ा मुद्दा है। ठीक है, और अगले पाँच साल को लेकर ये उत्साहित झारखंड के लोगों ने ये कयास लगाया है कि 50% के लिए सबसे बड़ी समस्या बढ़ती बेरोजगारी। झारखंड में टोटल लगभग साढ़े तीन करोड़ लोग हैं और साढ़े तीन करोड़ लोगों में पच, लगभग पचास परसेंट लोगों का मानना है कि झारखंड के सबसे बड़ा मुद्दा है बढ़ती हुई बेरोजगारी। ठीक है, और उन्हें लगता है कि अगले पाँच सालों में इस बेरोजगारी पर लगाम लगाए जा सकते हैं। ऐसा लगता है, ये मैं नहीं कह रहा, ये आपका किसी कोई रिपोर्ट कह रहा है। ठीक है, आपको पता है राज्य में कुल कुल ढाई करोड़ से अधिक मतदाता हैं, यानी कि टोटल झारखंड में ढाई करोड़ वोट। ठीक है, जैसे 1.29 करोड़ पुरुष हैं और 1.24 करोड़ महिलाएं और 413 ट्रांसजेंडर भी आपका वोटर लिस्ट में शामिल। ठीक है, इनमें से 22 लाख ऐसे मतदाता हैं जो पहली बार वोट देखिए 2019 में जो भी वोटर थे उनमें से 22 लाख वोटर और ऐड हुए हैं। ठीक है, ये 22 लाख ऐसे वोटर होंगे जो 2024 में पहली बार वोट दें। और ये 22 लाख वोटर कहाँ के हैं? सिर्फ और सिर्फ झारखंड के हैं। आइए देखते हैं आगे। देखिए, एक सवाल पूछा गया था कि अगर आपकी पसंद की सरकार बनी तो क्या पाँच साल में आपका सबसे बड़ा मुद्दा हल हो जाएगा? आपको तो पता है झारखंड की सबसे बड़ी मुद्दा क्या है, बेरोजगारी। तो अगर ये सवाल पूछा गया तो जवाब में क्या आया पता है? देखिए, जिनका उम्र 18 से 30 साल था उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा हाँ।
लगभग इक्यासी प्रतिशत लोगों ने कहा हाँ कि अगर हमारी पसंद की सरकार बनी जो हमारा मुद्दा है हल हो जाए। वही जिनकी उम्र इकतीस से पचपन साल थी, इन्होंने भी लगभग इक्यासी परसेंट लोगों ने कहा कि हाँ हमारा मुद्दा हल हो जाएगा, ठीक है। और जिनका उम्र पचपन से अधिक था और ऐसे लगभग चौरासी प्रतिशत लोग हैं जिनका उम्र पचपन से प्लस था और इनका कहना था हाँ हमारा मुद्दा हल हो जाएगा। यानी कि आप कह सकते हैं मैक्सिमम लोग मोर देन 82 परसेंट, सबको मिला दें, मोर देन 80 परसेंट लोग ऐसे हैं जिनका मानना है कि अगर हमारी पसंद की सरकार बनी तो अगले पाँच साल में जो हमारा मुद्दा है वो हल हो जाएगा। और झारखंड के सबसे बड़ा मुद्दा क्या है आपको पता ही है, गरीबी, बेरोजगारी, इसे दूर करना बहुत ज़रूरी है। आपको क्या लगता है इनका इनका जो मानना है कि हाँ दूर हो जाएगी, आपको क्या लगता है? आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे। देखिए कुछ और सवाल पूछे गए थे, वो सवाल भी मैं आपको बता देता हूँ और ये सवाल का जवाब आप भी दें। अगर नरेंद्र मोदी जी फिर से प्रधानमंत्री बनते हैं तो क्या आप उनको फिर से प्रधानमंत्री के रूप में देखना चाहेंगे? छियासठ प्रतिशत लोगों ने कहा हाँ। क्या भारत को विश्वगुरु बनाना है? लगभग थर्टी नाइन प्रतिशत लोगों ने कहा हाँ। यहाँ लगभग आपका सिक्सटी वन प्रतिशत लोग कह रहे हैं नहीं, इनको पहले चाहिए गरीबी और बेरोजगारी से छुटकारा, बाद में विश्व। पहले हम अपना मुद्दा हल कर लें, पहले हम निजात पा लें, पहले हम हमारा रोजगार मिल जाए, पहले हमारे बच्चे अच्छे से पढ़ लिख लें, उसके बाद विश्व, पहले घर के गुरु फिर विश्व गुरु, ऐसा इकसठ इकसठ प्रतिशत लोगों का कहना था। समान नागरिक संहिता लागू करवानी है, सवाल पूछा गया तो सैंतीस प्रतिशत लोगों का कहना था हाँ, जबकि तिरसठ प्रतिशत लोगों का कहना था नहीं। राम मंदिर जैसा मंदिर, राम मंदिर जैसा हर मंदिर का गौरव लौटाना है, जैसे कि ऐसे बहुत सारे मंदिर होंगे जो टूट गए होंगे और उसको फिर से बनाया जाए, ये सवाल पूछा गया तो तैंतीस प्रतिशत लोगों का कहना था हाँ और छियासठ प्रतिशत लोगों का कहना था ठीक है। इनका भी मानना है कि पहले हमें जो हमारे निजी मुद्दा है पहले उसे हल किया जाए, फिर हम लोग मंदिर मस्जिद करेंगे, है ना। ये कुछ और सवाल पूछा गया था, जैसे कि महंगाई से बुरा हाल है, क्या निजात चाहिए? तो छत्तीस प्रतिशत लोगों ने कहा हाँ। सरकार बदलनी है वरना तानाशाह आ जाएगी, ये सवाल पूछा गया तो सत्ताईस प्रतिशत लोगों ने कहा हाँ, जबकि तिहत्तर प्रतिशत लोगों का मानना है कि तानाशाही नहीं आएगी। ठीक है, किसानों पर हो रहा अन्याय खत्म करना है, बीस प्रतिशत लोगों ने कहा हाँ, बाकी अस्सी परसेंट लोगों का कहना था नहीं। ठीक है, मंदिर मस्जिद नहीं, विकास चाहिए, क्या ऐसा होना चाहिए?
तो लगभग तीस प्रतिशत लोगों का कहना था हाँ ऐसा होना चाहिए। ठीक है, तो मैं जाते जाते आपको ये कहना चाहता हूँ कि आपको वोट करना बहुत ज़रूरी है और आप नोटा मत दबाइए। नोटा का क्या मतलब होता है? नोटा मतलब होता है नन ऑफ द अबव। अगर मान लीजिए कि दो कैंडिडेट खड़े हुए हैं और एक गांव का लगभग एक हजार, ठीक है, चलिए मान लेते हैं दस हजार वोटर हैं, ठीक है, और पहला कैंडिडेट है वन, दूसरा कैंडिडेट है दो, तीसरा है आपका नोटा। मान लेते हैं पहला मान लेते हैं बीजेपी, दूसरा मान लेते हैं कांग्रेस, ठीक है, तीसरा है नोटा। तो दस हजार लोगों में से अगर नौ हजार नौ सौ निन्यानवे लोग नोटा दबाते हैं और एक इंसान आके किसी को भी वोट देगा ना, तो क्योंकि नोटा में जो वोट आते हैं उसको इनवैलिड मान लिया जाता है, उसको काउंट ही नहीं किया जाता, वो बस बेकार है, खत्म। यानी अगर आप जाके नोटा दबा रहे हैं, इससे अच्छा आप वोट ही मत दें। फिर आपको वोट देने का ये मतलब है कि अगर आप वोट देने जा रहे हैं तो आप किसी खास व्यक्ति को चुनें, ठीक है। और एक चीज़ और मैं आपको जाते जाते बताना चाहता हूँ कि आप प्रधानमंत्री नहीं चुन रहे हैं, आप अपना सांसद चुन रहे हैं, ठीक है। तो आप प्रधानमंत्री नहीं, आप सांसद चुने। प्रधानमंत्री का इलेक्शन तो होता ही नहीं है, इलेक्शन तो होता है सांसद का ना, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, एमपी, ठीक है। तो आप अपना एमपी चुने जो आपका क्षेत्रीय मुद्दा जो है, जो आपका खुद का मुद्दा है, उसे हल कर पाए, ठीक है। आप प्रधानमंत्री नहीं चुन रहे हैं, आप सांसद चुन रहे हैं और आपके द्वारा चुने गए सांसद आगे चल के प्रधानमंत्री चुने, ठीक है। तो आशा करते हैं आपको ये क्लास अच्छा लगा होगा। और मैं आपसे एक सवाल जाते जाते पूछना चाहता हूँ कि यहाँ पे जितने भी सवाल पूछे गए थे, आपका जवाब क्या होना चाहिए? क्या आप नरेंद्र मोदी को फिर से प्रधानमंत्री बनते देखना चाहते हैं? क्या आप भारत को विश्वगुरु बनाना चाहते हैं? क्या समान नागरिक संहिता लागू करवानी है? क्या राम मंदिर जैसा मंदिर का गौरव, हर मंदिर का गौरव लौटाना है? महंगाई से बुरा हाल है, क्या निजात चाहिए? सरकार बदलनी है वरना तानाशाह आ जाएगी, क्या आपको ऐसा लगता है? किसान पर हो रहा अन्याय खत्म करना है, आपको क्या लगता है? आप बताइए। मंदिर मस्जिद नहीं, विकास चाहिए, आप बताइए आपको क्या। यहाँ लगभग आठ सवाल पूछे गए हैं, आप इन आठ सवाल का कोशिश कीजिए कि जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर से करें, ठीक है। Thank you very much, signing off.